ऑल्कम टू मैई चैनल आप सभी को नमस्ते तो मैं आज पटल वालू की सब Bji बनाने जा रहे हूं तो यहांपट देखिए मैंने पटल लालू को चील के दो के कट कर ली है अब मैं अपर देखें मैंने करा ही को गरम करनी के लिए रख देटी तेल भी गरम हो गई inward गई थी मैं इसमें पटल को semble दे रहे हैं इसमें हमें आलू को भी डाल रही हूँ, आलू पटल दुनों को मैं साथी में भूंज लूँगी, आलू को डाल दी हूँ, इसे थोरा समय थोरी दे भूंज लूँगी, यही पर देखिए मैं थोरी सी नमक डाल दे रहे हूँ, अब मैं इसको ढख दे रहे हूँ, यहां पर देख़िए मैं दो पियाज को कट कर ली हूँ फोरन में देने के लिए यहां पर देख़िए यह 10 बारब कलियान लासुन की है यह 3 मिर्ची है यह ज़्यादा तीखी वाली मिर्ची नहीं है यहां पर यह जीरा है अधी चमच एक चमच यह गोटा धनिया है काली मीर्च है 10-12 पीस तो यह सारी बंसाले को मैं पीस ले रही हूँ यह देखिए हमारी आलू मैं इसमें तेल डाल दे रही हैं मैं आज कूकर में ही सबजी बनाओंगी यह देखिए यांपर में तेल डाल दे हूँ यह देखिए अम तेल गरम हो गये में जीरा डाल दे रही हूँ यह 10 पॉत्ता है एक यह हींग है दो चुटकी जीरा चट्रा गई अब मैं इसमे यह प्याज डाल दे रहें यह देखिए प्याज जलकी ब्राहण हो गई है अब मैं इसमे यह जो मसाले पीसी हों यह डाल दे रहें यही पर यह एक चमच में हल्दी पोडर डाल दे रहे हूँ यही पर देखिए जो टमाटर मैंने एक ठोग कट की थी यह डाल दे रहे हूँ और यह स्वाद अनुसार में नमक डाल दे रहे हूँ तीखा और नमक आप अपने स्वाद के नुसार डाले थोड़ी देर के लिए ताकि टमाटर अच्छी तरह से पक जाए यह देखिए हमारी मसाले अच्छी तरह से पक गई है टमाटर भी अच्छी तरह से पक गई है अब मैं इसमें यह पटल और आलू को अभी में थोरी सी पटल आलू को मसाले के साथ थोरी और भूंज ले रही हूँ फिर दिखा रही है यह देखिए हमारी सबजी अब अच्छी तरह से भूंज आ चुकी है यह देखिए अब मैं इसमें अब मैं इसमें अपने ग्रेवी अनुसार इसमें पानी डाल दे रहे हैं अब मैं इसमें धक्तन लगाते हैं इसमें एक सीटी मैं लगाऊंगी यह देखिए फ्रेंट्स हमारी अलू पटल की सबजी बनकर रेडी हो गई है यह देखिए मुझे इतनी ही ग्रेवी चाहिए थी दिखा रही हैं यह देखिए यह देखिए फ्रेंट्स हमारी अलू पटल की सबजी अगर आप लोगों को हमारी यह रेश्पी पसंद आई हो तो लाइक, सस्क्राइब और शेयर कीजिएगा आप यह सबजी पराठे रोटी दोनों के साथ खा सकते हैं थाइंकिव